Hello guys, welcome back to my YouTube channel. हम पढ़ रहे हैं Biochemistry सब्जेक्ट, जिसके अंदर हम पढ़ रहे हैं chapter number five. Chapter number five के अंदर आपका जो टॉपिक हम पढ़ रहे हैं वो है acid base balance. पिछले लेक्चर के अंदर हमने पढ़ा था कि acid base balance को हमारी बॉडी में मेंटेन करने के लिए तीन मैकेनिज्म हैं आपके, जिसमें से हमने chemical Regulation जो हमारा मेथड है उसको अच्छे से डिस्कस कर लिया था। इसके अंदर हमने चार buffers के बारे में पढ़ा था, ठीक है। Carbonic acid, bicarbonate, phosphate buffer, plasma protein, haemoglobin, इनके बारे में कल हमने पढ़ लिया था, ठीक है। उसके बाद जो आज हम मैकेनिज्म पढ़ेंगे वो रहेगा आपका physiological Regulation, ठीक है। फिजियोलॉजिकल जो रेगुलेशन है इसका मतलब क्या, आपकी बॉडी के अंदर जो बॉडी ऑर्गन्स हैं वो कैसे रेगुलेट करते हैं, कैसे मेंटेन करते हैं एसिड बेस इम्बैलेंस को। देखिए यहाँ मैंने आपको बताया है कि ये कुछ मिनट्स या कुछ घंटे या कुछ दिनों का टाइम ले सकते हैं, ठीक है, एसिड बेस इम्बैलेंस को करेक्ट करने के लिए। तो चलिए इनको डिटेल में पढ़ते हैं। तो फिजियोलॉजिकल जो रेगुलेशन है वो आपका देखिए दो मैकेनिज्म से किया जाता है। सबसे फर्स्ट है आपका रेस्पिरेटरी मैकेनिज्म, सेकंड है आपका रीनल मैकेनिज्म। रेस्पिरेटरी का आप मतलब समझते हो कि यहाँ लंग्स आपका रोल प्ले करेंगे और रीनल मैकेनिज्म के अंदर आपकी किडनीज क्या करेंगी, काम करेंगे एसिड बेस इम्बैलेंस को करेक्ट करने के लिए। तो देखिए जो आपके लंग्स हैं वो आपका कुछ मिनट्स ही लेते हैं मतलब एसिड बेस इम्बैलेंस को करेक्ट करने के लिए, जबकि आपकी जो किडनी है वो कुछ घंटे से लेके कुछ दिनों का टाइम ले लेती हैं एसिड बेस इम्बैलेंस को बैलेंस करने के लिए, ठीक है। तो इनको डिटेल में पढ़ते हैं कि जो आपका रेस्पिरेटरी मैकेनिज्म है वो कब काम करता है और आपका रीनल मैकेनिज्म कब काम करता है। तो देखिए रेस्पिरेटरी मैकेनिज्म के अंदर आपके लंग्स रोल प्ले करेंगे। जब एसिडोसिस की कंडीशन होगी बॉडी के अंदर, ठीक है, तब कैसे काम करेंगे और अल्कलोसिस की कंडीशन के अंदर कैसे काम करेंगे, दोनों ही तरीके आपको बताए गए हैं। देखिए एसिडोसिस की कंडीशन के अंदर सबसे पहले समझिए चीज़ें होंगी क्या, ठीक है। एक तो आपकी बॉडी में जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसका लेवल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अगर कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ जाएगा तो ऑटोमेटिक ही आपकी ऑक्सीजन जो रहेगी वो कम हो जाएगी, ठीक है। और इस कंडीशन के अंदर जो आपके लंग्स हैं वो क्या करेंगे, ठीक है, लंग्स आपके क्या करेंगे, रेस्पिरेटरी रेट को और डेप्थ को इंक्रीज कर देंगे इस चीज़ को मेंटेन करने के लिए, यानी एसिडोसिस को करेक्ट करने के लिए। कैसे, देखिए रेस्पिरेटरी रेट, अब आपकी जो रेस्पिरेटरी रेट होती है वो बारह से चौबीस ब्रीथ पर मिनट नॉर्मल मानी जाती है। तो रेस्पिरेटरी रेट को इंक्रीज कर देंगे, ठीक है। आप ज़्यादा बार सांस लोगे तो ज़्यादा ऑक्सीजन अंदर जाएगी और ज़्यादा बार सांस ले रहे हो उतनी बार आप छोड़ भी रहे हो तो उसके थ्रू आप सी ओ टू को एक्सक्रीट आउट कर रहे हो, ठीक है। डेप्थ का मतलब कितनी गहरी सांस आप ले रहे हो और कितनी गहरी आप छोड़ रहे हो, तो उस की वजह से क्या होगा, आपका जो एसिडोसिस की कंडीशन है वो बैलेंस हो जाएगी। तभी कहा है कि जो लंग्स हैं आपके वो कुछ मिनट्स के अंदर ही इस इम्बैलेंस को करेक्ट कर देंगे, ठीक है। और एल्कलोसिस की कंडीशन के अंदर देखिए क्या होगा, एल्कलोसिस के अंदर यानी बेसिक कंटेंट ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो यहाँ पे आपको सी ओ टू का जो अमाउंट है वो कम देखने को मिलेगा और ऑक्सीजन आपकी क्या हो जाएगी, ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो इस कंडीशन के अंदर लंग्स क्या करेंगे, आपका क्या फंक्शन प्ले करेंगे, रेस्पिरेटरी रेट को और डेप्थ को क्या कर देंगे, यहाँ पे डिक्रीज कर देंगे, ठीक है। रेस्पिरेटरी रेट को कम कर देंगे तो आप ज़्यादा ऑक्सीजन नहीं ले पाओगे, ठीक है, और सी ओ टू को ज़्यादा रिलीज नहीं कर पाओगे। तो इन दोनों की जो लेवल रहेगा वो क्या आ जाएगा, एक टाइम पे नॉर्मल आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आपके लंग्स काम करेंगे एसिडोसिस और एल्कलोसिस की कंडीशन के अंदर, ठीक है। इसके बाद हम पढ़ते हैं किडनी का जो मैकेनिज्म रहेगा आपका, रीनल मैकेनिज्म, कैसे आपका ये ट्रीट करेगी एसिडोसिस और एल्कलोसिस की कंडीशन के अंदर। देखिए एसिडोसिस की कंडीशन के अंदर क्या होगा, एच पॉजिटिव आयंस हैं जो वो आपके ब्लड में क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो किडनी क्या करेगी, एच पॉजिटिव आयन को सिक्रीट करवा देगी ट्यूब्यूल जो आपकी नेफ्रॉन है वहां पे, ठीक है। नेफ्रॉन के अंदर जब ये आ जाएंगे तो ये कंबाइन हो जाएंगे buffers के साथ, ठीक है। और फिर buffers तो आपको पता ही है जो बॉडी से एक्सक्रीट आउट करवा देंगे एच पॉजिटिव आयन का। कैसे, देखिए जैसे कि आपका फॉस्फेट बफर हमने पढ़ा था, तो एच पॉजिटिव आयंस को बफर फॉस्फेट जो है आपका वो अपने साथ ज्वाइन कर लेगा और बॉडी से क्या हो जाएगा, यूरिन की फॉर्म में एक्सक्रीट आउट हो जाएगा। तो ऐसे किडनी काम करती है। क्या करेगी किडनी, एच पॉजिटिव आयन को सिक्रीट कर देगी आपकी ट्यूब्यूल्स के अंदर। नेफ्रॉन के आपने जो पार्ट पढ़े हैं D C T, P C T, loop of Henle, उनके अंदर क्या कर देगी, इनको सिक्रीट कर देगी, ठीक है। रीएब्जॉर्ब नहीं करेगी, इनको बाहर निकालने की कोशिश करेगी। और फिर वहां पे जो बफर प्रेजेंट होंगे आपके नेफ्रॉन के अंदर वो इनके साथ कनेक्ट होके बॉडी से बाहर निकल जाएंगे। उसके बाद एल्कलोसिस की कंडीशन के अंदर देखिए आपको क्या देखने को मिलेगा। एल्कलोसिस की कंडीशन के अंदर जो एच पॉजिटिव आयन है उनकी जो कंसंट्रेशन रहेगी वो आपको पहले से ही डिक्रीज देखने को मिलेगी और OH जो नेगेटिव आयंस हैं वो आपके बढ़े हुए देखने को मिलेंगे, ठीक है। यानी बायोकार्बोनेट्स जो होंगे वो आपके एक्सेस में आपको देखने को मिलेंगे। बायोकार्बोनेट का फॉर्मूला आपको पता होगा एच सी ओ थ्री जिसको आप बोलते हो। तो एक्सेस जो बाइकार्बोनेट रहेंगे उनको किडनी क्या करेगी, सिक्रीट कर देगी ट्यूब्यूल्स के अंदर वापस से, मतलब आपकी जो ये प्रोक्सिमल डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स हैं इनके अंदर क्या कर देगी, सिक्रीट कर देगी। फिर ये क्या करेंगे, आपके कंबाइन हो जाएंगे सोडियम के साथ और बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो जाएंगे, ठीक है। जैसे कि आपको यहाँ बताया गया है, ये क्या है आपके बायोकार्बोनेट्स हैं जिनकी वजह से क्या हो रहा है आपका एल्कलोसिस की कंडीशन प्रोड्यूस हो रही है। ये आपके किडनी के अंदर हैं, अब ट्यूब्यूल के अंदर किडनी इनको क्या करेगी, सिक्रेट मतलब सोडियम के साथ इनको जोड़ देगी और क्या हो जाएंगे फिर ये आपके बॉडी से यूरिन के फॉर्म में एक्सक्रीट आउट हो जाएंगे। तो ऐसे एक्सेस में जो आपका बेसिक मटेरियल होगा उसको किडनी बाहर निकालेगी और एसिडोसिस की कंडीशन के अंदर क्या हो जाएंगे, आपके बफर जुड़ जाएंगे एच पॉजिटिव आयन के साथ और उनको बॉडी से बाहर ले जाने का काम करेंगे। तो इस प्रोसेस के अंदर आपका काफ़ी ज़्यादा टाइम लग सकता है क्योंकि आपको पता है किडनी क्या करती है, ब्लड को फिल्टर करती है, यूरिन की प्रोडक्शन में भी टाइम लगता है, तो आपका तभी किडनी को थोड़े ज़्यादा घंटे या दिन लग सकते हैं acid base balance को करेक्ट करने के लिए। और वहीं आपकी रेस्पिरेशन की बात है, आप रेस्पिरेशन आपका एक बिल्कुल रेगुलर मैकेनिज्म है जो आपका चलता रहता है, इसीलिए यहाँ पे थोड़ा कम टाइम लगता है और यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। तो हमने आपके ये पढ़ लिए हैं physiological Regulation के अंदर। नेक्स्ट जो आपका पॉइंट था, देखिए तीन मैकेनिज्म थे आपके। फर्स्ट वीडियो में हमने chemical Regulation को पढ़ा, आज हम पढ़ रहे हैं physiological Regulation को। अब हमारा जो बचता है वो है पोटेशियम एक्सचेंज, ठीक है। पोटेशियम एक्सचेंज या फिर पोटेशियम आयन आपका कैसे हेल्प करता है acid base balance को मेंटेन करने के लिए, तो उसके बारे में पढ़ते हैं हम डिटेल में।
तो देखिए पोटेशियम क्या होता है आपको पता है, के पॉजिटिव को आप क्या बोलते हो, पोटेशियम बोलते हो। ये आपका इंपॉर्टेंट आयन है जो सेल के अंदर ज़्यादा अमाउंट में पाया जाता है। इंट्रासेलुलर फ्लूइड में इसका जो कंटेंट रहेगा वो ज़्यादा रहेगा और सेल के बाहर के फ्लूइड में ये थोड़ा कम देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखिए आपको सबसे पहली बात तो ये पता होनी चाहिए एसिडोसिस या एल्कलोसिस, एसिड बेस जो इम्बैलेंस की कंडीशन है वो कहाँ देखने को मिलती है, तो वो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर हम मेजर करते हैं, ठीक है। तो एसिडोसिस की कंडीशन के अंदर आपको पता है क्या हो जाएगा, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर जो आपके एच पॉजिटिव आयन है उनका कंटेंट जब हद से ज़्यादा बढ़ जाता है तब आप उस कंडीशन को क्या बोलते हो, एसिडोसिस। तो इस कंडीशन के अंदर जो आपका पोटेशियम है वो कैसे काम करता है, देखिए वो क्या करेगा, आपका पोटेशियम क्या करेगा, खुद सेल को क्या कर देगा, लीव कर देगा, सेल के बाहर चला जाएगा और आपके जो एच पॉजिटिव आयन है उनको क्या कर देगा, स्पेस देगा एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस से इंट्रा सेलुलर के अंदर आने के लिए। तो इस हिसाब से आपका क्या रहेगा, एक्स्ट्रा से जो एच पॉजिटिव आयन है वो कम हो जाएंगे और एसिडोसिस की जो कंडीशन है वो आपकी क्या हो जाएगी, ट्रीट हो जाएगी। तो देखिए यही मैंने यहाँ पे लिख रखा है, एच पॉजिटिव आयन आपके एंटर कर जाएंगे सेल के अंदर और के पॉजिटिव आयन आपके आ जाएंगे एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर। तो इस कंडीशन के अंदर आपको जो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर पोटेशियम का लेवल बढ़ा हुआ देखने को मिल सकता है, ठीक है। हाइपरकैलेमिया की कंडीशन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। अब आपके देखिए एल्कलोसिस की कंडीशन के अंदर पोटेशियम कैसे रोल प्ले करता है। एल्कलोसिस के अंदर क्या होगा, आपके एच पॉजिटिव आयन है जो वो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में बहुत कम हो जाएंगे। तो उस कंडीशन में आपका जो पोटेशियम है वो क्या करेगा, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में जितना भी पोटेशियम होगा वो आपका क्या करेगा, सेल के अंदर आने की कोशिश करेगा और जितना भी एच पॉजिटिव आयन आपके सेलुलर फ्लूइड के अंदर है उनको क्या करेगा, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में बाहर भेज देगा, ठीक है। इंट्रा से कहाँ भेज देगा, आपका एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर भेज देगा। तो यही बात यहाँ पे लिख रखी है, एच पॉजिटिव जो आयन है वो लीव कर देंगे, लीव हो जाएंगे कहाँ पे, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर, और के पॉजिटिव आयन आपके एंटर हो जाएंगे सेल के अंदर। ऐसी कंडीशन में आपको एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में पोटेशियम की कमी देखने को मिलेगी जिसको आप हाइपोकैलेमिया बोलोगे, ठीक है। तो ये ऐसे आपका पोटेशियम हेल्प करेगा एसिडोसिस और एल्कलोसिस की कंडीशन के अंदर, ठीक है। जब एक्स्ट्रा में आपके एच पॉजिटिव आयन का लेवल बढ़ जाएगा तो उनको सेल के अंदर स्पेस दे देगा, और जब एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में एच पॉजिटिव आयन का जो कंटेंट है वो कम हो जाएगा तो अपने अपने आप को अंदर लेके बाकी एच पॉजिटिव आयन को क्या कर देगा, बाहर रिलीज कर देगा। इस तरह से पोटेशियम एक्सचेंज आपका हेल्प करता है एसिडोसिस और एल्कलोसिस की कंडीशन के अंदर, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं कि आपका जो पोटेशियम का लेवल होता है नॉर्मली एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में वो कितना पाया जाता है। तो देखिए तीन पॉइंट पाँच से पाँच जो मिली इक्विवेलेंट पर लीटर, ठीक है, पर लीटर जो आपका ब्लड है उसके अंदर आपका तीन पॉइंट पाँच से लेके पाँच मिली इक्विवेलेंट तक आपको पोटेशियम का लेवल देखने को मिल सकता है। एसिड बेस इम्बैलेंस की कंडीशन अगर किसी पेशेंट को देखने को मिल रही है तो वहां पे आपने मॉनिटर करना होता है पोटेशियम का लेवल बहुत क्लोजली, क्योंकि पोटेशियम आपका हेल्प करता है एसिडोसिस और एल्कलोसिस को बैलेंस करने के लिए, जिसकी वजह से हाइपोकैलेमिया या हाइपरकैलेमिया की कंडीशन देखने को मिल सकती है। इसीलिए हमेशा पोटेशियम के लेवल को क्या करते रहना है, मेजर करते रहना है।
तो यहाँ पे हमारा जो acid base balance है, हमारी बॉडी कैसे फिजियोलॉजिकल रूप से इस कंडीशन को मेंटेन करती है वो हमने पढ़ लिया है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे कि एसिड बेस इम्बैलेंस क्या होते हैं, ठीक है, कितनी टाइप के होते हैं, कैसे उनका ट्रीटमेंट किया जाता है। So thank you guys, I hope आपको ये लेक्चर समझ आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट टॉपिक के साथ।